Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस video में मैं आपको एक स्टेरॉइड क्रीम और एक safe क्रीम के बारे में बताने वाला हूँ। video के एंड तक देखिएगा, अच्छे से समझिएगा। आज हमने लिए skinlite cream और glambak gel. आ, तो दोस्तों आ, जिनको देखिए हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट, झाइयाँ, melasma, skin whitening, skin lightening के लिए कोई क्रीम यूज करना चाह रहे हैं दोस्तों video के एंड तक देखिएगा। आज के इस video में आप समझ ले कि जो आसानी से मिल जाती है सस्ती क्रीम उनके बारे में। दोस्तों सबसे पहले चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आगे वाली इसी लेटेस्ट video को नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं glambak gel, जो कि दोस्तों बिल्कुल safe होता है स्किन के लिए और कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट यूज किए जाते हैं स्किन के लिए बिल्कुल safe होते हैं, कोई side effect इसके नहीं है। पहले जान लेते हैं इसके बारे में। तो दोस्तों यह 20 ग्राम की पैकेजिंग में आता है, प्राइजिंग दो सौ निवासी रुपये के आसपास का रहता है। ये आपको ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगा। video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अगर आप बाय करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यह है gel skin whitening, skin lightening, हल्के डार्क स्पॉट, हल्की हाइपर पिगमेंटेशन के लिए आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, आ, इस जेल को डे एंड नाइट प्रयोग किया जा सकता है किसी भी अच्छे फेस वॉश के साथ में। तो दोस्तों ये तो हो गया safe. अब safe कैसे है दोस्तों, इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट यूज किए गए हैं वो सारे के सारे safe हैं, जैसे कि kojic acid, pen break, arbutin, vitamin E, allantoin, ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट हमारी स्किन के लिए बिल्कुल safe है, कोई side effect इसके नहीं होते हैं। तो दोस्तों ये है safe, आ, जो कि जेल बेस क्रीम ही आती है इसमें, लेकिन जेल बेस है दोस्तों। ठीक है, ये तो बात हो गई इसकी। अब बात करते हैं कि स्टेरॉइड क्रीम की, जिसकी क्या पहचान होती है और कैसे आप आ, इस क्रीम को पहचान सकते हैं। तो दोस्तों इसका नाम है skinlite, जो कि मार्केट में काफ़ी डिमांडेड है। वहीं glambak gel आपको आसानी से नहीं मिलेगा। जो safe क्रीम होती हैं दोस्तों उनकी यही पहचान है कि वो आसानी से मेडिकल स्टोर वगैरह पर नहीं मिल पाती हैं, ऑनलाइन ही अवेलेबल रहती हैं ज़्यादातर। इस आ, क्रीम का जो skinlite cream है इसका एक सौ अड़तालीस रुपये का प्राइजिंग है और पंद्रह ग्राम की क्रीम है। इसमें दोस्तों आपको काफ़ी सारा डिस्काउंट मिल जाता है। अगर आप इसको मेडिकल स्टोर से भी बाय करते हैं तो यह क्रीम में आपको चालीस पचास रुपये का डिस्काउंट मिल जाता है, क्योंकि यह स्टेरॉइड क्रीम है। अब दोस्तों इसके अंदर कॉम्बिनेशन क्या है, तो इसके अंदर हाइड्रोक्विनोन है, ट्रेटिनोइन है और मोमेटासोन है। ये तीनों के तीनों स्किन के लिए आ, इनके साइड इफेक्ट भी होते हैं और इनको कुछ खास कंडीशन में ही यूज किया जाता है उन कुछ अन्य क्रीम या फिर दवाओं के साथ में, जो कि स्किन डॉक्टर्स रिक्वायरमेंट करते हैं उनके साथ में, और कुछ दिन के लिए, एक वीक से ज़्यादा इस क्रीम को यूज नहीं करना चाहिए। जो भी ज़्यादा स्किन पे अगर मेलाज्मा की समस्या है वो दोस्तों आसानी से safe क्रीमों से ठीक नहीं हो पाती है, तो इसलिए skinlite वगैरह जो भी क्रीमें आती है, स्किन साइन नो स्कार्स इनका प्रयोग करते हैं डॉक्टर, लेकिन अन्य दवाओं के कॉम्बिनेशन के साथ में करते हैं ताकि साइड इफ़ेक्ट ना हो कोई भी आपको। हाँ तो दोस्तों अगर आप skinlite cream प्रयोग भी करना चाह रहे हैं तो दोस्तों आप एक वीक से ज़्यादा यूज ना करें और इसको नाइट बेस यूज करें। वैसे दोनों दोस्तों ऑल स्किन टाइप है, सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें skinlite के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, स्किन लाइटनिंग क्रीम के, तो दोस्तों इसमें देखिए आपको चेहरे पर रेडनेस ज़्यादा दिनों तक प्रयोग करने पर, ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करने पर, आ, इसके अलावा अनचाहे बाल आना, आ, स्किन पे फुंसी वगैरह भी हो जाती हैं कुछ लोगों को। इसके अलावा ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल करने पर पहले से ज़्यादा स्किन डैमेज होना, ये इसके side effect देखे गए। वहीं glambak gel के कोई side effect अभी तक देखे नहीं गए हैं, बिल्कुल safe है स्किन।